आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi students, our question is which of the following is used to measure the growth in elongation? अगर हम बात करते हैं आपके पर्टिकुलरली प्लांट्स के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है कि जो आपकी मेजरमेंट होती है, मेजरमेंट होती है आपके पर्टिकुलरली जब हम बात करते हैं ग्रोथ की और वो भी आपके एलोंगेशन की जब हम बात करते हैं तो ये आपका किया जाता है किस पर्टिकुलर डिवाइस से, ये आपका किया जाता है। ऑप्शंस हमारे पास हैं फोटोमीटर, पोरोमीटर, हॉरिजॉन्टल माइक्रोस्कोप और क्लाइनोस्टेट। अगर हम बात करते हैं इन दिए गए ऑप्शंस में से आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है आपका option number C, horizontal microscope. क्या करता है, ये आपका मेजरमेंट करता है किसकी, ग्रोथ इन एलोंगेशन में, किसके अंदर, आपके प्लांट्स के अंदर। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है। अब अगर हम बात करते हैं हमारे अदर ऑप्शंस जो दिए गए हैं उनके बारे में, तो फोटोमीटर आपका क्या होता है, ये आपका एक डिवाइस होता है जिसमें हमें क्या देखने को मिलता है, इस डिवाइस के अंदर हमें देखने को मिलता है कि पर्टिकुलरली आपका जो स्ट्रेंथ होती है, स्ट्रेंथ होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस की, इनको मेजर करने के लिए यूज में लिया जाता है। पोरोमीटर की बात करते हैं तो आपका जो पोरोमीटर है उसके बारे में अगर बात करते हैं तो ये भी आपका एक डिवाइस होता है जिसमें हम स्टोमेटल कंडक्शन, कंडक्टेंस के बारे में बात करते हैं। फिर हम बात करते हैं आपके क्लिनोस्टेट के बारे में, तो ये आपका क्या होता है, ये आपका पर्टिकुलरली जो ट्रोपिज्म हमें देखने को मिलता है प्लांट्स के अंदर, ट्रोपिज्म देखने को मिलता है प्लांट्स के अंदर, इससे रिलेटेड आपका एक डिवाइस होता है। तो ऑप्शन नंबर जो आपका सी है वो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने की वजह से ये आपका राइट ऑप्शन होता है। With this, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।